असलाम अलेकॉम, वेलकम बैक टो मैं चैनल, कैसे हैं सब, अमीद करती हूँ कि आप सब खेरियों से होंगे, मैं भी खेरियों से, लहम्दुलिल्ला, स्टार्ट कर रही हूँ, मैं हमेशा की तरह सुबह की नाच्टे से, और आज नाच्टे में बना रही थी, मैं प्राठे, आ इस्ता इस्ता खाने के साथ साथ वो भी होता रहेगा, यह नहीं है कि एक ही साथ हम खाना चोड़ दें और फिर हम पतले दूबले हो जाएं, और पिर हमारी जो सकत है काम करने की, और जो हमारी हिम्मत है, वो जवाब दे जाएगी, इसलिए खाना लाजमी है, लेकिन कम करके, मतलब उसकी जो क्वांटी है न वो कम करनी है, बूख रहके खाना खाना है, बिल्कुल ड्रज के नहीं का लेना आपने, ठीक है जी, आप जना वीडियो को जल्दी से लाइक कर ले और फिर आगे बढ़ें, और थैंक यू सो मच जो मुझे अल्रेडी लाइक करते है अच्छा मुझे अभी याद आया था, मैंने सोचा कि इससे पहले कि मैं भूल जाओ, मैं आपके साज जल्दी से शेयर कर देते हैं, क्योंकि मुझे इस पर भी कॉमेंट्स आये थे, अगर आपको पता लगा तो आपको पता लगा तो यह वो ही है कि वैक्सीन की जो तीसरी डोज है, वो लगेगी तो वो तीसरी डोज नहीं है, मुझे पता चला था, तो वो बूस्टर के तोर पे काम करेगी, हर साल लगा करेगी, जैसा कि फ्लू जाब लगता है, यह कोई और जैसा कि मैं वैक्सीन लगा आती है, यह पोलियो बगारा कि जिस तरह के बच्चों को ह हर साल जो वो ड्रॉप्स देते हैं, सेम वैसे यह क्योंके वैक्सीन एक ही बार लगके सारी उमर के लिए वो ऐसा नहीं है के काम करती है, उसके लिए बूस्टर भी चाहिए होता है, जो के हर साल सेम इसी सीजर में लगा करेगा, जिस सीजर में फ्लू जाब लगता है, ठीक कि उनको फ्लू हो जाता है, और फिर मुझे यह है कि हसन स्कूल जाता है, तो वो वहां से तोफ़ा लेके आ जाता है, और फिर उमायमा में साथ बिमार हो जाती है, तो उमायमा का ज्यादा बुरा हाल हो जाता है, अभी वो वैसे माशालला दो साल से उपर है, तो उसको भी इस साल जो है न, वो लगेगा ऐसकी जो फूलु वैक्सीन है, यह फूलु जैब है, वो इसको भी होगी, तो फिर हम सारे जो है न, खुद को करवा लेते हैं, तो फिर थोड़ा सیکयोर हो जाता है, यह नी है, कि होता नहीं है, लेकिन थोड़ी सीना मत, जो है न, हम ट्राइ करें अगर वो एक साथ लगे तब भी मैं आपको बता दूंगी ना लगे तब भी बता दूंगी लेकिन ये है कि हर साल बूस्टर जो है ना ये जो वैक्सीन है क्रोना की उसके साथ लगा करेगा फ्लू जाब के अलावा ठीक है और चनाब अभी मैं कर रही थी है लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जो हमारी पहली थी ना बोश की वो बहुत ही जबरदस थी पैसे अच्छी चीज़ पर लगते हैं लेकिन वो उसने आज तक कोई कपड़ा मेरा जो है ना वो बन नहीं किया उसके साथ नहीं चिपकी और इसने पता नहीं कितने कपड़े खरा हुई पड़ी है ना और मेरा न्यू ये जो ट्रॉजर है ना इसने खराब कर दिया नीचे से अभी मुझे पता नहीं इसका क्या करूंगी इसलिए जब भी मैं कोई डिजाइनिंग शेयर करती है ना आपके साथ तो ट्राइ करती हूं कि वो बिल्कुल कपड़े की उपर ही काबिल हो तो फिर मैं ट्राइ करती हूँ कि सिर्फ कपड़ा ही मैं यूज करूं डिजाइनिंग के लिए और आप अक्सर मेरे डिजाइन देखी होंगे कि स्प्ल भी होते हैं और इसमें डिजाइनिंग जो है ना वो भी काफी यूज हो जाती है बगएर जो बाजारी चीज चीज़ें होती हैं वो यूज किये वो भी करनी पड़ती है लेकिन ज़्यादतर मैं ट्राइ करती हूं कि सिंपल चीज़ें जो है न सिरुफ फैबर की मैं वही यूज करूँ और अभी ये मेरा जो न्यू ट्रॉजर है ये तो बिचारा बर्न हो गया मुझे पता नहीं भी इस इसे डिजाइन करूंगी या ऐसे भी इसको पहनती रहूंगी लेकिन थोड़ा बहुत इसको डिजाइन करना पड़ेगा एक और बार क्योंकि ये बिल्कुल न्यू है अगर थोड़ा बहुत पराना होता रहा तो फिर मैं कोई निसको रख देती लेकि ये मुझे पसंद भी और न्यू भी इसलिए मुझे इसको फिर से डिजाइन करना पड़ेगा और सोचेंगी मैंने क्या करना है और चनाब बाकी आज मेरे पास बहुत कपड़े थे वैसे आरेन करने के लिए सारे मैंने किये बच्चों के किये अपने भी कुछ किये कुछ वैसे चोड़ दिये उस और थोड़ा सा नाग पे जारा ज्यादा चोट लगी थी और ब्लड वगरा भी आया था तो मुझे बहुत परिशानी हुई वो बिचारा कहीं बाहर जाके नहीं रोता गर में जतना मर्जी रोले जो मर्जी उसको कह दो जाए थोड़ चोटी सी बात पर वो रोने लग जाता जो है ना वो जादा खराब नहीं होता मुझे दुख नहीं जल्दी लगता लेकिन जब हैसन को बाहर कुछ होता है ना तो फिर मुझे होता है कि बच्चे वहीं तंग करते हैं वहीं रोते हैं वहीं जिद करते हैं जिस जगह पे उनको पता हो कि हमें कोई सुनने वाला है हम या हमें कोई आगे से दलासा देने वाला है, कोई प्यार करने वाला है तो पाहे जाके बच्चा इतना किसी और को तंग नी करता अगर उसके माबब साथ ना हो तो फिर बच्चा तंग नी करता माबब साथ हो तो बच्चा फिर ही तंग करता है क्योंकि मावा अपने नकरे उठाने होते हैं और उनकी बात मान भी नेली होती है ऐसा ही मैंने एक बार फेस्बुक पे ही थी मैं और वहां मैंने एक बहुत ही प्यारा सा कॉलिम टाइप था वो पड़ा मुझे वो इतना वो अच्छा लगा मेरे दिल पे जा के बात लगी कि कोई बंदी थी शायद अगर मैं गलत नहीं कह रही क्योंकि मेरी जो यादाश था ना इस बारे में वो थोड़ी बहुत कमजोर हो जाती है वो किसी जो होते है ना यतीम खाना वहां गई थी और वहां पे देखा कि छोट-छोटे बच्चे जो होते हैं छे-छे मा के उससे भी छोटे है तो वो बिलकुल अराम से लेटे हुए थे कोई चींच आ नहीं थी कोई रोना दोना नहीं था जैसे कि बच्चे गर्मे करते हैं तो वो बहुत इमप्रेस हुई अपनी तरफ से तो और जाकि उसने पूछा भी कि बच्चे इतने सकून में कैसे हैं क्यों इतने चूप हैं तो वो जो हेड़ थी वहां कि उसने कहा कि जब ये बच्चे आते हैं ना हमारे पास बहुत रोते हैं बहुत तंग करते हैं लेकिन हमारा टाइम होता है कि हमने जब इनका खाने का टाइम हो ये नहीं है कि जब बच्चा रोए तब उसको हम खाने को दे दें तब ही उसकी जो नैपी वगरा है पैमपर है वो चेंज करें हमने टाइम रखा होता है कि हमने इस टाइम खाना देना है इस टाइम हमने उसकी जो नैपी है वो चेंज करनी है इस टाइम दूद देना है तो फिर जो बच्चा रो दो के खुद ही चुप कर जाता है और फिर उसको तसली खुद ही होती रहती है हम ये नहीं हैं कि जब बच्चा रोए तब उसकी जाके पूशगीच करें उससे कुछ ऐसा कहें तो लखी हैं वो लोग जिनको बच्चे तंग करते हैं और उसकी जो बाते हैं वो भी पूरी करते हैं ये बात मुझे इतनी अच्छी लगी थी कि ये सच है क्योंकि बच्चे किसी और को तंग नहीं करते हैं सिर्फ माबब को तंग करते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि हमारी बात जो है न वो मानी जाएगी जब भी वो कुछ खाने के लिए मांगेंगे जब भी वो कुछ पीने के लिए मांगेंगे जो चीज भी मांगेंगे माबब जो है अगर दे सकते हैं तब भी नहीं दे सकते हैं तब भी उनको वो चीज देते ही देते हैं चाहे किसी से लेके ही क्यों न दें क्योंकि माबब तक लीव बरदाश नहीं कर सकते और किसी और को इतनी परवार नहीं होती चाहे वो बच्चों वाला हो चाहे वो ना हो क्योंकि जतनी अपनी उलाद की फिकर होती है शायद इतनी किसी के नहीं होती होती है soft corner हर एक इनसान में होता है लेकिन किसी और के लिए इतना ज्यादा नहीं होता जितना के अपने के लिए होता है ये बात अभी तक मुझे याद है और भी तब से लेके ना अभी मैं बच्चों को ज्यादा ही कुछ इस बारे में look after करने लग गई हूं कि जी उनको इस तरह से हमें करना चाहिए वैसे हैंडल खैर जी अभी मैं बिनाने लगी थी चिकन प्लाव बहुत ही प्यारा सा मज़दार सा बन जाता है ऐसे तो आज मैं वैसे बॉन्स वाला चिकन जो है वो यूज़ करी थी सबसे पहले मैंने दाचीनी का एक टुकड़ा और साथ मैंने जो जीरा होता है उसको थोड़े दिर बून लिया था मतलब अरड़ी ऑल जो है वो गरम था और उसके बाद मैंने ओनियन जो है वो इसमें डाले थे और इनको भी थोड़ा सा ब्राउन कर दिया था लाइट प्राउन सा और फिर इसमें मैंने चिकन जो है एक फुल मीडियम चिकन था वो एड़ कर दिया था और उसको भी अच्छे से बून लिया और फिर इसमें अधरक का पेस्ट और लेसन का पेस्ट भी बून लिया साथ ही और उसको बूनने के बाद फिर इसमें जनाब मैंने कुछ मसाले डाल दिये थे ज्यादा नहीं थे सिर्फ लाल मिर्च थी और साथ इसमें जीरा पॉर्डर था गरम साला था और साथ नमक और हल्दी इनको अच्छे से बून लेना है और फिर इसमें जनाब ट्मार्ट रैट करने है और मुझे लगता है कि कुकिंग जो है ना वो किसी के सिखाने से नहीं होती वो एक्सपीरियंस आती है जितना आप कुकिंग करते रहेंगे आपको पता चलता रहेगा कि मैंने लास्ट टाम क्या गलती की थी जो अब नहीं करने में जो इसकी कुकिंग की बात होती है ना मेरे नजदीक वो बूना होती है यह नहीं है कि किसी ने कहा दिया कि आपने तीन मिंट बूने है पांच मिंट बूने है तो उतना ही बूना है बूनना आप अपने मर्जी से है मतलब जब तक आईल ना चीज छोड़े तब तक आपने बूनते ही रहना है हर स्टेप पे ही ठीक है और अभी मैंने साथ इसमें योगर्ट भी आड़ कर दिया है वो इसलिए भी कहा रही हूं बूनने का क्योंकि किसी का जो चूला होता है वो गैस पे होता है कोई अलेक्ट्रिक होता है और कोई लक्री वाला भी होता है तो उसकी जो आंच है ना वो उसे साबसे भी कम या ज्यादा होती है तो जरूरी नहीं अगर किसी ने दो मिंट का है तो आप भी दो मिन थी उसको पकाएं भूने की जो आपकी मर्जी है ना वो आप खुद बिसाइड कर सकते हैं आपको देख के अंदाजा हो सकता है कि अब इस पे कितना और टाइम लगेगा साथ इस पे मैंने ग्रीन चिली जो है ना वो भी आपकर दी ए इसको और भूना है थोड़े रिकवर भी कर दी था और इसी में क्योंके योगर डालके इसी में वो पक गया था रैडी हो गया था बिलकुल कच्छा नहीं था उसके बाद मैंने इसमें पानी आपकाएं ये एक प्याला जो है ना बिगो के रखा था और फिर जनाब मैंने यहाँ पर एड़ कर दिये थे और बस जीए यह हो गे थे और अलमोस्ट रेडी और अभी इसको मैंने दम दे देना है लेकिन दम से पहले यह जो पानी है ना इसको तकरीबन स्लो टू मीडियम आच में मैंने रखा था यूज़ करते हैं दम देने के लिए जो भी आप यूज़ करते हैं चीज़ वही दे क्या आप दम जो है ना वो दे सकते हैं और अभी जी इसकी फाइनल लुक में आपको दिखाती हूँ बहुत मज़िदार सा यह पलाव बनाता और बस यही थे मेरी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीज़ेगा शेर कीज़ेगा और कॉमेंट करके बताएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी तो इन्शाला नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए द्वाओं में याद रखिएगा अलाफेज